वक्त की बड़ी खबर, पाँच राज्यों में हुई हार पर कांग्रेस का मंथन। दिल्ली में कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक जारी है। वर्किंग कमेटी की बैठक में होगी चुनाव नतीजों पर चर्चा। बैठक में सोनिया गांधी समेत कई कांग्रेस नेता और दिग्गज मौजूद हैं। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो ये तस्वीर है उस बैठक की जहाँ पर पाँच राज्यों में हुई हार के बाद कांग्रेस अब मंथन करने में लगी हुई है। हरीश रावत भी दिखाई दे रहे हैं। भूपेश बघेल समेत तमाम बड़े दिग्गज नेता इस बैठक में शामिल हैं। और इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी स्पर्श लाइव जुड़े हुए हैं। स्पर्श, पाँच राज्यों के चुनाव नतीजे आने के बाद कांग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा। अगर उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो प्रियंका गांधी ने जैसा नारा दिया था महिला वोटर्स को साधने के लिए कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, इसके अलावा भूपेश बघेल को उत्तर प्रदेश का सीनियर ऑब्जर्वर बनाया गया था। उसके बाद कई बार वो चुनावी रैलियाँ करते नजर आए, रोड शो करते आए, लेकिन तब भी यूपी में कुछ खासा कमाल न कर पाए। पाँचों राज्यों में कांग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा। तो क्या अब ये ठीक रहा? कौन जिम्मेदारी लेगा इस बैठक में? क्या कुछ सामने निकलकर सामने आ रहा है?
देखिए, सबसे पहली बात की कांग्रेस वर्किंग कमेटी की ये बैठक जो है फिलहाल शुरू हो चुकी है। हम तस्वीरें दिखा देते हैं अपने तमाम दर्शकों को। इस बैठक के लिए राहुल गांधी की बात की जाए, सोनिया गांधी की बात की जाए या फिर प्रियंका गांधी वाड्रा की बात की जाए, भूपेश बघेल की बात की जाए, ये तमाम नेता पहुँच चुके हैं। दीपेंद्र हुड्डा भी हम देखते थे कि प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ में जो है उत्तर प्रदेश चुनाव में नजर आते थे, वो भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। ऐसे में पाँच राज्यों में जिस तरीके की हार कांग्रेस की देखने को मिली है, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में खासतौर पर हम बात करें तो पूरी ताकत जो है कहीं ना कहीं जो है कांग्रेस ने झोंकी थी। खुद प्रियंका गांधी जो है जमीनी स्तर पर कार्य करती हुई नजर आती थी। भूपेश बघेल छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री है, उनको पर्यवेक्षक सीनियर ऑब्जर्वर जो है कहीं ना कहीं बनाया गया था। लड़कियों यानी महिलाओं वोटर के ऊपर कहीं ना कहीं साधने की कोशिश थी और तमाम मुद्दे थे कांग्रेस के सामने, जिसमें महंगाई की बात करें, रोजगार की बात करें, किसान आंदोलन की बात करें, लेकिन उसके बावजूद जो है कांग्रेस कहीं ना कहीं अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई। तो उसके बारे में कहीं ना कहीं मंथन और चिंतन जो है इस बैठक में होता हुआ नजर आएगा और आखिरकार जवाबदेही किसकी बनती हुई नजर आती है वो कहीं ना कहीं जो है तय इस बैठक में होगी या नहीं होगी, ये काफी महत्वपूर्ण रहेगा। क्या जो महासचिव थे, प्रभारी थे, प्रदेश अध्यक्ष थे, उनका इस्तीफा अंदर दिया जाता है, लिया जाता है या नहीं लिया जाता, ये तमाम चीजें देखने वाली बात रहेगी। और उसके साथ साथ जी ट्वेंटी थ्री के गुट के जो नेता हैं वो किस तरीके का रुख जो है अंदर इस बैठक में जो है रखते हुए नजर आएंगे, क्योंकि वो लगातार एक स्थायी अध्यक्ष के जो मांग है वो कहीं ना कहीं करते हुए नजर आते हैं। तो ऐसे में ये तमाम चीजें आज की इस बैठक में जो है काफी महत्वपूर्ण रहेगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जवाबदेही आखिरकार किसकी बनती हुई नजर आएगी। क्या प्रियंका गांधी वाड्रा के ऊपर कोई एक्शन जो है कांग्रेस की तरफ से लिया जाएगा? इसके अलावा जो अलग अलग राज्यों में प्रभारी थे, हरीश चौधरी की बात करें, पंजाब में वो प्रभारी थे, प्रदेश अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू थे, उसके अलावा उत्तर प्रदेश में अजय लल्लू की बात करें, तो ये तमाम चीजें क्या उनका किसी तरीके से एक्शन होता है कांग्रेस की तरफ से, कोई सख्त संदेश कांग्रेस की तरफ से दिया जाता है, ये काफी महत्वपूर्ण इस बैठक से जो है निकलकर सामने आता है या नहीं आता है, ये महत्वपूर्ण रहेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए स्पर्श।
तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर अब बैठक की जा रही है कांग्रेस की तरफ से और मंथन किया जाएगा कि आखिर ये जवाबदारी किसकी बनती है।